विद्यार्थियों, आज हम परिवर्धन जैविकी अर्थात डेवलपमेंट बायोलॉजी के उस भाग पर पहुँच गए हैं जहाँ पर हम भ्रूणीय प्रेरणन अर्थात एम्ब्रियोनिक इंडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इससे पूर्व हम किस प्रकार गैमीट्स बनते हैं, कैसे फर्टिलाइजेशन होता है, कैसे ब्लास्टोसिस्ट बनता है, कैसे गैस्ट्रूला बनता है, कैसे कोशिकाएँ मूवमेंट करती हैं और विभिन्न भागों में पहुँच जाती है ब्लास्टूला के, इनको हमने डिटेल में पढ़ा है। और आज हम जो जानना चाह जा रहे हैं वो ये जानना जा रहे हैं कि ये कोशिकाएँ जो इस तरह मूवमेंट करके, गति करके ब्लास्टूला में जा कर के, सॉरी गैस्ट्रूला में जाके जो विस्थापित होती है और इकट्ठी होती है, वो किस प्रकार कार्य करती है, किस प्रकार विभिन्न अंगों का, का विकास होता है, ऐसे कैसे, क्या चीज़ है जिससे ये विकास इतना आसानी से हो जाता है और इतना सिस्टमेटिक तरीके से होता है। कोई भी चीज़ गलत जगह ना होना भ्रूण के डेवलपमेंट के दौरान और जी प्राणी के एडल्ट होने तक सब जीन से कंट्रोल होना और वो विभिन्न अंगों का अपने निश्चित स्थान पर बनना, आंखों का आंखों के स्थान पे, बालों का बालों के स्थान पे, यहाँ तक कि छोटी-छोटी संरचनाएं का विकास और डेवलपमेंट बिल्कुल सही तरीके से होना। कुछ कोशिकाओं का विभाजन नियंत्रित होना, कुछ कोशिकाओं में विभाजन होना ही ना, ता जिंदगी जितनी बनी उतनी की उतनी कोशिका मरते दम तक अंतिम समय तक रहना, कुछ कोशिकाओं का जरण होना, एजिंग होना, ये सब कैसे संभव है और इसके पीछे ऐसा क्या सिस्टमेटिक्स है, ऐसी क्या व्यवस्थाएं हैं भ्रूण के अंदर या परिवर्तन के दौरान ऐसी क्या व्यवस्थाएं होती है जो ये अपने आप इस प्रकार कोशिकाएं विभेदित होती है, डिफरेंशिएट होती है। कोशिकाएं जब गैस्ट्रुला के अंदर और बाहर सब तरफ व्यवस्थित हो जाती है तो इस प्रकार किस प्रकार काम करती है, कैसे ये निश्चित होता है कि बाहर और अंदर की कोशिकाएं जैसे एक्टोडर्म और मीजोडर्म की कोशिकाएं मिलके ये ये चीज़ बनाएंगी, कोई वृक्क बनाएगा, कोई एक्टोडर्म बनाएगा, कोई मीजोडर्म बनाएगा, रक्त बनाएगा, नोटोकॉर्ड की कोशिकाएं बनाएंगी। तो बहु कोशिकाएं प्राणियों में, इसके स्टडी और इसको समझने का प्रयास किया और इस प्रयास में मैंने ये स्लाइड तैयार करी कि प्राणियों में अंडे के निषेचन के पश्चात, विदलन के पश्चात अनेकों कोशिकाओं में परिवर्तन होने के बाद, परिवर्तित होने के बाद, जिसे डिफ्रेंशिएट होने के बाद, जिसे हम होने के बाद कोरक भवन तथा गैस्ट्रुला भवन की प्रक्रिया से गुजरते हुए भ्रूण में निर्धारित स्थानों पर एकत्रित हो जाती है। जो कोशिकाएँ विभिन्न कोशिकाएँ बन गए, ब्लास्टोमियर बन गए, ये जा जाके अलग अलग स्थान पर एकत्रित हो जाती है समूहों में। ये समूह दूसरी कोशिका समूह को अपने साथ मिलाकर विशिष्ट उत्तक अंग विन्यास के लिए प्रेरित करते हैं। यह अभिक्रिया को प्रेरणा इंडक्शन कहते हैं। कोई किसी को प्रेरित करे, कोई कोशिका दूसरी कोशिका को प्रेरित करे, कोई अंग किसी अंग को प्रेरित करे, कोई ऊतक किसी ऊतक को प्रेरित करे और ये चेन के रूप में काम करे, वो उसे करे, वो किसी प्रकार का कोई रिएक्शन शो करे और उस रिएक्शन के कारण फिर कोई एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन बने, इस प्रकार की ये चेन हम स्टडी करेंगे। इसलिए हम तो स्टडी के साथ साथ हम समझने का प्रयास करेंगे। अगला पॉइंट है कि बहुकोशिकीय प्राणियों में भ्रूण उद्भव की प्रक्रिया के दौरान कोशिकाओं का विशेष ऊतकों में विभेदन के लिए अन्य कोशिकाओं की उपस्थिति आवश्यक होती है। अब ये दूसरी कोशिकाओं की उपस्थिति आवश्यक है, अगर ये नहीं हो तो इनमें डिफ्रेंसिएशन ही नहीं होता, इनमें वो बदलाव नहीं आता, इनमें वो अंग बनाने की क्षमता नहीं डेवलप हो पाती। ये जानकारी प्राप्त हुई। इस प्रकार कोशिकाओं द्वारा प्रेरित होने को भ्रूणीय एम्ब्रियोनिक इंडक्शन कहते हैं। चूंकि एम्ब्रियो में हो रहा है इसलिए एम्ब्रियोनिक इंडक्शन कहते हैं। ये स्टडी और इसके बारे में जानकारी, इंडक्शन के बारे में जानकारी का श्रेय हैंस स्पीमैन को जाता है। ये फोटोग्राफ मैंने इंटरनेट से लिया है और उसमें ये जानकारी भी वहीं से प्राप्त करी कि हैंस स्पीमैन का जन्म का इन्होंने समय दे रखा है, उनको नोबेल पुरस्कार मिला, इस बार की जानकारी दे रखी है और उन्होंने जिस प्रभाव का अध्ययन किया उसे भ्रूणीय प्रेरण या एम्ब्रियोनिक इंडक्शन कहा जाता है। हैंस स्पीमैन जर्मन के वैज्ञानिक थे, भ्रूण विज्ञानी थे, एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडीज़ किया करते थे, उनका इंटरेस्ट भी था। उन्होंने अगस्टस विजमैन, अगर आपको याद हो तो विजमैन ने थ्योरी दी थी, जर्म प्लाज्म थ्योरी, और इसी तरह से एक और साइंटिस्ट थे किरमेर, उन्होंने मोज़ेक थ्योरी नाम दिया था इस जर्म प्लाज्म को। उनका कहना ये था कि युग्मज में और निषेचित अंडे के अंदर केंद्र जो है वो होमोजीनस नहीं होता है, वरन उसमें मोज़ेक जैसी संरचनाएं होती है। मोज़ेक जैसे मोज़ेक टाइल के टुकड़े टुकड़े मिलकर के अगर बनते हैं ठीक उसी तरह से, यानी उसमें विदलन, उसमें वो ये कहते हैं कि वयस्क बनने के सारे छोटे छोटे अवयव वहाँ पर होते हैं, प्राइमोर्डिया होते हैं, और वो वहाँ न्यूक्लियस में मौजूद होते हैं, उस कोशिका में मौजूद होते हैं, उस युग्मज में मौजूद होते हैं, उस फर्टिलाइज्ड एग में मौजूद होते हैं, और वो धीरे धीरे डेवलप होकर के ये ब्लास्टोमियर में बट करके और वो निश्चित अंग, निश्चित चीज़ें बनाते हैं उस प्राणी की, उस एनिमल की। तो स्पीमैन साहब ने इनको स्टडी किया और स्पीमैन साहब ने इसके मोज़ैक सिद्धांत का कई बार परीक्षण किया। इसके पहले ही और साइंटिस्ट भी इसको कर चुके थे और उसमें ड्रिश भी है जिन्होंने इसको, इसका इसका खंडन किया कि नहीं साहब इस तरह कोई मोज़ैक सिस्टम नहीं होता। और लेकिन स्पीमैन ने जो एक्सपेरिमेंट किए वो कुछ बड़े इंटरेस्टिंग, बड़े अच्छे एक्सपेरिमेंट्स किए। उनमें से उन्होंने एक आसान सा न्यूएट एक एनिमल होता है जो कि एम्फीबियन एनिमल है और उभयचर प्राणी है, एम्फीबियन मतलब उभयचर प्राणी है, और ये पानी और ज़मीन दोनों पे रहता है और इसने इसके जो अंडे हैं वो पानी में बड़े आसानी से देखे जा सकते हैं और इसके अंडों के अंदर ध्रुव निश्चित होते हैं, पोलर एक होते हैं, दोनों पोल, एनिमल पोल और वेजिटल पोल, जैसे फ्रॉग के अंदर भी आसानी से देखे जा सकते हैं, इसमें भी देखे जा सकते हैं। और चूँकि ट्रांसपेरेंट सा एग होता है इसलिए पानी में दिखता है, मतलब कलर अलग से नज़र आ जाता है। तो उसमें एक में गहरे रंग के होता है और एक तरफ हल्का रंग होता है और इसके कारण दो पोल्स, दो भाग हो गए, दो ध्रुव हो गए, तो आसानी से देखे जा सकते हैं। और जब इसमें फर्टिलाइजेशन हो जाता है, हमने पहले पढ़ रखा है कि जब स्पर्म एग को फर्टिलाइज करता है तो ये जो एनिमल पोल और वेजिटल पोल के जिस भी स्थान से स्पर्म घुसता है उसके अपोजिट साइड में एक ग्रे कलर का चंद्राकार एरिया डेवलप हो जाता है, जिसे हम धूसर या ग्रे क्रीसेंट या धूसर नवेंदु के नाम से जानते हैं। तो ठीक इसी तरह इन्होंने उसको जो से एनिमल थे उस पर उस सेल्स को स्टडी किया, उनके एग्स को स्टडी किया और इन्होंने पाया कि जैसे ड्रिश ने तो उसके मोज़ैक के खंड कर दिए थे, मोज़ैक थ्योरी को स्टडी करने के लिए इन्होंने उसके खंड नहीं करे, बल्कि उन्होंने उस न्यूएट जो एनिमल है उसका वो एग लिया और एग चूँकि बहुत छोटा होता है तो उसके ऊपर एक बाल का, हेयर का रिंग या छल्ला बनाया, जैसे अपन बाल को गोल लेकर के, बाल तो कड़क होता है, सख्त होता है और बायोलॉजिकल मटेरियल है तो रिजेक्शन के चांसेस कम होते हैं। और तो उन्होंने उसको लिया और उससे एक छल्ला बनाया और उस छल्ले के बीच में उस अंडे को फंसाया और अंडे को इस प्रकार फंसाया माइक्रोस्कोप के नीचे कि उसको जब उन्होंने टाइट किया, उस छल्ला, उस गांठ जिस पे लगाई, तो वो लूप जब बनाया उसमें तो गुब्बारे की तरह उसने उस एग के को दो हिस्सों में बांट दिया। तो काटा नहीं, दो हिस्सों में बांट दिया। एक हिस्से में तो केंद्रक और कुछ जीवद्रव्य, दूसरे हिस्से में सिर्फ जीवद्रव्य। और इस बांधने के कारण एक इस तरह की दो गुब्बारे नुमा संरचनाएं बन गई। और ये इस चित्र के अंदर आप बहुत क्लियरली देख सकते हैं कि दो गुब्बारे नुमा संरचना। जब ये बाल का फंदा लगाया तो जो ग्रे क्रीसेंट था वो दो हिस्सों में बट गया, यानी बाल का फंदा उस ग्रे क्रीसेंट के को दो हिस्सों में बांटते हुए, ग्रे क्रीसेंट या ये धूसर नवेंदु एग के बाहर की ओर प्रदर्शित हो रहा होता है, ऊपर की ओर, न्यूक्लियस से अलग। तो जब उन्होंने इसके ऊपर ये फंदा लगाया तो ये ग्रे क्रीसेंट लगभग लगभग ग्रे क्रीसेंट को बीच में से दो हिस्सों में बांटता हुआ और एक हिस्से के साथ न्यूक्लियस भी साथ में और दूसरे हिस्से में सिर्फ कोशिका द्रव्य। इसको उन्होंने अच्छी तरीके से कस दिया। कसने का मतलब फंदे को कस देने से दो गुब्बारे नुमा संरचनाएँ अलग अलग हो गई और बीच में एक ब्रिज की तरह संरचना बच गई, जिसमें न्यूक्लियस था और ग्रे क्रीसेंट वाला पोर्शन था, यानी जिसमें न्यूक्लियस और ग्रे क्रीसेंट आधा था, उसमें विदलन भी हुआ। विदलन के बाद दो कोशिका अवस्था, चार कोशिका अवस्था, आठ कोशिका अवस्था और सोलह कोशिका अवस्था तक उसमें कोरक खंड भी बन गए। सोलह या बत्तीस अवस्था तक बन गए। तो उन्होंने उसके बाद इस फंदे को हल्का सा ढीला कर दिया। इस ढीला करने के कारण वो जो सेतु सा बना हुआ था साइटोप्लाज्म का या कोशिका द्रव्य का, उसके थ्रू कुछ सेल, एक सेल, दो सेल उस तरफ चले गए, दूसरी तरफ न्यूक्लियस के वो हिस्से जिसमें न्यूक्लियस भी था। जब इसका समय हुआ और इनको इन्होंने इसको रखा, इंक्यूबेट करते रहे, तो इन्होंने देखा कि जिसके अंदर वो सोलह डिवीजन पहले हो गए थे वहाँ तो पूरा का पूरा न्यूएट नया यानी पुत्र या पुत्री न्यूएट बन चुका था, तथा दूसरे भाग में जिसमें बाद में सेल्स चले गए थे उनमें भी सेल डिवीजन होकर के पूर्ण न्यूएट बन चुका है। इस चित्र के अंदर आप देख सकते हो एक पूरा सा न्यूएट दिखाया और साथ में दूसरा न्यूएट पास में दिखाया। मैं जिस हिस्से की बात कर रहा हूँ मैं उसे बड़ा करने की कोशिश करता हूँ, आप उसमें क्लियर देख सकेंगे। देखिए ये ग्रे क्रीसेंट इसमें क्लियर दिख रहा है, ये न्यूक्लियस एक साइड है, ये ग्रे क्रीसेंट के ऊपर ही इन्होंने इसको लूप को लगाया है, इसमें चित्र में नहीं दर्शाया गया, मैं कोई और दूसरे चित्र से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ये लूप जो बालों का लूप है ये इसके ऊपर क्लियर नज़र आ रहा है। साथ ही साथ ये इसमें साइटोप्लाज्मिक ब्रिज जो मैंने आपसे कहा कि इसमें साइटोप्लाज्मिक ब्रिज दिख रहा है इस तरह, और इसको ज़्यादा टाइट कर दिया। बाद में जब ये इंक्यूबेट हुआ और बाद में पूरे इसका प्रक्रिया पूर्ण हुई तो इसमें से दो न्यूएड बन गए, ये क्लियर कट इसमें इस चित्र में दर्शाए गए। ये एक दूसरा एक्सपेरिमेंट, ये तो पहला एक्सपेरिमेंट था, एक दूसरा एक्सपेरिमेंट न्यू न्यू स्पीमैन ने फिर लगाया वही न्यूएट के एग के साथ, और अब की बार इस जो ये जो फंदा लगाया था बालों का, इसका तल बदल दिया, प्लेन बदल दिया, अर्थात कि ग्रे क्रीसेंट लगभग पूरा एक तरफ और थोड़ा सा दूसरी तरफ, कुछ अंश मात्र, और जिस तरफ ग्रे क्रीसेंट उस तरफ पूरा ग्रे क्रीसेंट और न्यूक्लियस भी उसी तरफ, और फिर एयर का वो लूप कस दिया।
जब थोड़े से भाग वाला जो साइटोप्लाज्मिक भाग था उसमें वो डेवलपमेंट नहीं हुआ। 16 स्टेज 32 स्टेज तक इधर की तरफ हुआ, जिसमें न्यूक्लियस भी था और ग्रे क्रीसेंट भी था। फिर वही प्रक्रिया अपनाई और इसको थोड़ा सा ढीला कर दिया, जिससे ये इसकी जो साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है, जो कोशिका द्रव्य का एक सेतु बना हुआ है, उसके माध्यम से कुछ उधर न्यूक्लियस चले जाएं। न्यूक्लियस चले भी गए, इंतज़ार किया गया। तो अब की बार स्पीमैन साहब चौंक गए कि एक तो नॉर्मल एम्ब्रियो बना, जिसमें इसमें थोड़ा रफ डायग्राम से दर्शाया हुआ है, और एक दूसरा जो बना वो पूरा एम्ब्रियो ना बनकर एक पिंड समान बन गया, जिसे स्पीमैन ने उस समय बौशक का, बौष्टक या बेली पीस का, बेली पीस मतलब पेट का वो हिस्सा, इसमें ये जो बना था इसमें फुफ्फुस, आंत्र, यकृत की कोशिकाएं थी, परंतु कंकाल और तंत्रिका तंत्र की कोशिकाएं अनुपस्थित थी। मतलब कि लंग्स बन गए, आंत बन गई, इंटेस्टाइन बन गई, लीवर बन गया, लेकिन स्केलेटल को सेल्स नहीं थी, न्यूरल सेल्स नहीं थी, नर्व सेल्स नहीं थी, इसलिए न्यूरॉन वो नहीं बने, तंत्रिका कोशिकाएं नहीं बनी। इससे स्पीमैन साहब ने कुछ इंपॉर्टेंट निष्कर्ष निकाले, और पहला निष्कर्ष तो ये निकाला कि मोज़ेक सिद्धांत का इससे खंडन हो गया, जो विजमैन साहब ने और किरमिर साहब ने दिया था कि साहब मोज़ेक थ्योरी है कि मोज़ेक की तरह होता है, वो नहीं है कि साहब नहीं मोज़ेक थ्योरी नहीं है। और दूसरा ये रहा कि कि पहले प्रयोग से दूसरे प्रयोग से बात समझ में आई कि परिवर्धन, संपूर्ण परिवर्धन नहीं होता, कुछ भाग पनपता है, और चूंकि 16 कोशिकाओं तक तक बटने दिया और उसके बाद उस काम का इंतज़ार किया, तो ये निकला हल कि भाई कुछ ना कुछ एक इसमें से कोई ऐसी चीज़ है जो इनको उकसाती है, कोशिकाओं को विभाजन करने के लिए उकसाती है, कोशिकाओं से अंग बनाने में या विशिष्ट ऊतक बनाने में उसे उकसाती है या उसे इंस्टिगेट करती है या उसे इंड्यूस करती है। तो इसलिए उन्होंने उसको जो नाम दिया बाद में, उनके एक छात्र ने भी इस पे काम किया, उसका बड़ा फेमस नाम रहा हिल्डे मैनगोल्ड। उसने भी कहा कि साहब ये स्पीमैन के काम को उन्होंने आगे बढ़ाया और नोबेल प्राइज़ के टाइम पे भी वो उनके साथ ही थे, कि उन्होंने उसमें एक उनकी जो वर्क है उसको organiser effect in embryonic development के नाम से जाना जाता है, तो उसे एम्ब्रियोनिक इंडक्शन नाम से उन्होंने समझाने का प्रयास किया। आशा है आपको ये बात समझ में आई होगी। हम इसकी डिटेल, इसकी और गूढ़ जानकारी इसी लेक्चर के दौरान समझने का प्रयास करेंगे। मैं और आप इन दोनों प्रयोगों से स्पीमैन साहब ने एक बात तो सोचने पे मजबूर भी किया और एक बात स्पष्ट हुई कि कोई तो चीज़ ऐसी है जिसके कारण पहले वाले प्रयोग के अंदर दोनों न्यूएट बन गए, यानी जब उसमें बाल का लच्छा लगाया गया या छल्ला लगाया गया, जिसमें न्यूक्लियस था और आधा भाग था दूसरे नवेंदु का, ग्रे क्रीसेंट का, तो वो पूर्ण बन गए, दोनों एडल्ट बन, दोनों न्यूएट एम्ब्रियो बन गए। दूसरे वाले में जिसमें न्यूक्लियस था और दूसरे नवेंदु का बहुत बड़ा भाग था, उसमें तो एक नॉर्मल न्यूएट बन गया, लेकिन जिसमें दूसरे नवेंदु का बहुत अंश मात्र था, उसमें कोशिकाएं, केंद्रक कोशिकाएं जाने के बाद भी, जिनमें केंद्रक थी 16 स्टेज कोशिकाओं जाने के बाद भी उसमें अपूर्ण एम्ब्रियो ही बन पाया। सोचने पे स्पीमैन साहब को भी मजबूर किया और हमें भी सोचने पे कि, कि ऐसी क्या चीज़ रही होगी, ऐसे वैसे क्या हुआ कि वो सिर्फ बेली पीस बन करके या असा, असामान्य भ्रूण बन करके रह गया दूसरा वाला हिस्सा, जो कि पहले में दोनों पूर्ण न्यूएट बने थे। खैर, स्पीमैन साहब ने एक और एक्सपेरिमेंट किया। स्पीमैन साहब ने ट्रांसप्लांटेशन का भी काम किया। उन्होंने कहा कि अगर ये कुछ हिस्से हैं और कुछ कोशिकाएं हैं या दूसरे नवेंदु का कुछ इस प्रकार का रोल है कि जो वो इंड्यूस करता है किसी चीज़ को, वो इंडक्शन करता है किसी चीज़ को बदलाव करने में, तो उसकी स्टडी होनी चाहिए। तो उन्होंने उस हिस्से के ट्रांसप्लांटेशन एक एक्सपेरिमेंट के अंदर उन्होंने उसी एम्ब्रियो पे ट्रांसप्लांट किया, उसका हिस्सा काट करके, एक में उन्हें उसी जाति के एनिमल के दूसरे एम्ब्रियो पे करा, एक में उन्होंने दूसरी जाति स्पीशीज़ के एनिमल में ट्रांसफ़र करके देखा, और उन्होंने उस एक्सपेरिमेंट को अलग-अलग तरीके से देखा। आइए उसको समझते हैं और।